नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नीति आयोग की बैठक में राज्य सरकार ने बकाया को लेकर जताई नाराजगी। Jharkhand की राजधानी Ranchi पहुंची नीति आयोग की टीम के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बैठक की। इस दौरान विभिन्न विभागों के मंत्री भी मौजूद थे। इस दौरान केंद्र पर राज्य सरकार के बकाया का भुगतान के साथ ही और भी कई मुद्दों को राज्य सरकार की ओर से उठाया गया। बता दें, राज्य सरकार ने एक बार फिर केंद्रीय योजना मद की राशि लंबित होने की शिकायत नीति आयोग से करते हुए इसके शीघ्र भुगतान करने का आग्रह किया है। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी में नीति आयोग की टीम के साथ हुई राज्य सरकार की बैठक में यह बातें सामने आई है। नीति आयोग के साथ करीब चार घंटे तक चली इस बैठक में राज्य सरकार की ओर से कृषि, स्वास्थ्य, ऊर्जा, खाद्य आपूर्ति सहित विभिन्न विभागों से जुड़ी केंद्रीय योजना मद की राशि लंबे समय से लंबित होने की वजह से विकास कार्य में आ रही बाधा से अवगत कराया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand जैसे पिछड़े राज्यों के लिए आवश्यक है कि विकास की राह में यह कैसे आगे बढ़े, इसके लिए विशेष कार्य किए जाए। हमें संसाधन तो मिल रहे हैं, लेकिन उसका उपयोग ऐसी जगह हो रहा है जिससे उसका जितना फायदा होना चाहिए वह नहीं मिल पा रहा है। Jharkhand के 15 लाख विद्यार्थियों को साइकिल के लिए खाते में दी जाएगी राशि। राज्य सरकार अब स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को साइकिल खरीद कर नहीं देगी, साइकिल की राशि उनके खाते में डीबीटी की जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की समीक्षा के क्रम में इसे लेकर निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि राज्य में लगभग 15 लाख विद्यार्थियों के बीच साइकिल वितरण किया जाना काफ़ी चुनौतीपूर्ण है। ऐसे में साइकिल की बजाय साइकिल के लिए जो राशि आवंटित है उसे विद्यार्थियों अथवा उनके अभिभावकों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से डालने की कार्य योजना पर कार्य करें, ताकि विद्यार्थियों को तय समय सीमा में इसका लाभ मिल सके। साइकिल की राशि का लाभ तीन सत्रों दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस बाईस तथा बाईस तेईस के विद्यार्थियों को एक साथ मिलेगा, भले ही विद्यार्थी ऊपरी कक्षा में पहुंच चुके हो। सुरक्षा बल और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ में डिप्टी कमांडेंट घायल। पश्चिमी सिंहभूम में सुरक्षा बल और नक्सलियों के बीच बुधवार सुबह हुई मुठभेड़ में 209 कोबरा बटालियन के डिप्टी कमांडेंट दीपक कुमार तिवारी को गोली लगी है। जानकारी के अनुसार उनके हाथ की कोहनी पर गोली लगी है। बेहतर इलाज के लिए उन्हें एयरलिफ्ट से Ranchi ले जाया गया। बुधवार सुबह सुरक्षा बलों को जानकारी मिली कि गोइलकेरा थाना क्षेत्र में नक्सली गश्त कर रहे हैं। उसी के तहत सुरक्षा बलों के द्वारा जंगल में सर्च अभियान चलाया जा रहा था। बता दें, गोइलकेरा थाना क्षेत्र के गम्हरिया गांव के जंगल में सुरक्षा बल के आने की भनक लगते ही नक्सलियों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। इस दौरान अभियान में शामिल 209 कोबरा बटालियन के डिप्टी कमांडेंट दीपक कुमार तिवारी को गोली लग गई।
Jharkhand के जनसेवकों का दिन रात अनिश्चितकालीन धरना शुरू। Jharkhand राज्य जन सेवक संघ द्वारा दिन रात अनिश्चितकालीन धरना बुधवार से डोरंडा के नेपाल हाउस स्थित कृषि सचिवालय के समक्ष शुरू हो गया है। Jharkhand राज्य जन सेवक संघ के महामंत्री लोकेश कुमार ने कहा है कि इस दिन रात अनिश्चितकालीन राज्य स्तरीय धरना का समापन मांग पूरी होने के बाद ही होगा। आपको बता दें कि राज्य के सभी जिलों के जनसेवकों ने अपनी वेतन अवनति और लंबित ग्यारह सूत्री मांगों की पूर्ति के लिए पिछले दो महीने से अधिक समय से हड़ताल पर हैं और लगातार आंदोलन भी कर रहे हैं। इनका आरोप है कि इसके बाद भी उनकी सुध नहीं ली जा रही। जनसेवकों की माने तो अपनी मांगों को लेकर उनके द्वारा आंदोलन किए जाने के बाद भी कृषि विभाग और सरकार की चुप्पी ने न सिर्फ जनसेवक संवर्ग बल्कि राज्य के सभी अधिकारी, शिक्षक और कर्मचारी अपने भविष्य को लेकर सशंकित हैं। Jharkhand में टीबी मुक्त पंचायत की शुरुआत, 10 पंचायत प्रतिनिधि होंगे पुरस्कृत। राष्ट्रीय यक्ष्मा उन्मूलन कार्यक्रम के तहत Ranchi में आयोजित TB work place policy and corporate engagement to end TB के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ। इस मौके पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि गांवों को समृद्ध किए बिना टीबी से नहीं लड़ा जा सकता। हालांकि Jharkhand के लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही अधिक है और हमारी एडवांस प्लानिंग अन्य राज्यों से अच्छी है। मंत्री ने कहा है कि राज्य में प्रति एक लाख लोगों में से 1022 लोगों को जांच के दायरे में लाया जा रहा है। जांच का दायरा और बढ़ाया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि टीबी उन्मूलन के लिए कार्य योजना तैयार कर समय कार्य करते हुए लक्ष्य को प्राप्त करना है। गुमला में 6 लाख के इनामी सब जोनल कमांडर खुद्दी मुंडा ने किया सरेंडर। भाजपा माओवादी के सब जोनल कमांडर खुद्दी मुंडा ने बुधवार 12 जुलाई 2023 की देर शाम को सरेंडर कर दिया है। उसके ऊपर 6 लाख रुपए का इनाम था। बता दें 5 लाख रुपए Jharkhand पुलिस और 1 लाख रुपए एनआईए ने इनाम घोषित कर रखा था। हालांकि गुमला पुलिस नक्सली खुद्दी के सरेंडर करने की पुष्टि नहीं कर रही, लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार शाम 5 बजे खुद्दी मुंडा ने कुरुमगढ़ थाना में जाकर सरेंडर किया है। पुलिस अभी उससे पूछताछ कर रही है। सब जोनल कमांडर खुद्दी पर गुमला, सिमडेगा और लातेहार जिलों के विभिन्न थानों में दर्जनों केस दर्ज है। चैनपुर थाना में हमला, चैनपुर ब्लॉक भवन को उड़ाने व चैनपुर पुलिस पर हमला कर 4 पुलिसकर्मियों को मारने की घटना में भी खुद्दी शामिल हैं। बाबा नगरी में कांवरियों के थकान मिटाने के लिए 4 जगह सांस्कृतिक कार्यक्रम। राजकीय श्रावणी मेला 2023 में बाबा धाम आने वाले कांवरियों के मनोरंजन के लिए जिला सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा संपूर्ण मेला क्षेत्र में 4 स्थानों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम की व्यवस्था की गई है।
यह कार्यक्रम विभिन्न टीमों द्वारा अलग अलग स्टेज पर हो रहा है। इसमें dumka, कोठिया बस पड़ाव, आध्यात्मिक भवन और बीएड कॉलेज शामिल हैं। बता दें, सांस्कृतिक कार्यक्रमों में गीत व नृत्य पर थिरक कर कांवरिये अपनी थकान मिटा रहे हैं। सांस्कृतिक कार्यक्रम के माध्यम से श्रद्धालुओं को भक्तिमय संगीत के साथ साथ अन्य सुंदर और मनोरंजक कार्यक्रम पेश किए जा रहे हैं, ताकि श्रद्धालुओं को हर्ष, आनंद, उल्लास और प्रसन्नता की अनुभूति प्राप्त हो। गुमला में अलग अलग घटनाओं में बच्चे समेत छह की मौत। गुमला ज़िले में अलग अलग घटनाओं में छह लोगों की मौत हो गई है। पुलिस ने सभी शव बरामद कर पोस्टमार्टम करवाया। इसके बाद शवों को उनके परिजनों को सौंप दिया गया। मृतकों में एक बच्चा भी शामिल है। इन सभी मौतों से परिजनों में शोक है। कुआँ में डूबने से दो, धान कूटने से एक, जहर खाने से मौत हो गई है, जबकि गुमला के एक युवक की हरियाणा में मौत हो गई, उसका भी शव कमरे से मिला है। बता दें, गुमला के चैनपुर थाना क्षेत्र स्थित एमएलए रोड पीपल चौक निवासी द्वारिका साय की पत्नी रिंकी देवी का धान कूटने की मशीन से कटकर मौत हो गई है। हजारीबाग के बड़का गांव में सकरी नदी पर बनी पुलिया ध्वस्त। हजारीबाग के बड़का गांव प्रखंड स्थित चेपा कला पंचायत के कटकटिया गांव में सकरी नदी पर बनी पुलिया तीन साल में ही ध्वस्त हो गई। इसके टूटने से सौ से अधिक गांवों का संपर्क प्रखंड और जिला मुख्यालय से कट गया है। बता दें, चेपा कला पंचायत के मुखिया अनिकेत कुमार नायक ने बताया है कि चेपा कला से हुदवा को गांव जोड़ने वाली सड़क एवं पुलिया निर्माण तीन साल पहले हुआ था। सड़क का निर्माण वर्ष 2017 से 18 तक हुआ था, जबकि 19 में पुलिया बनना शुरू हुआ था। सड़क एवं पुलिया का निर्माण कार्य आरईओ विभाग द्वारा किया गया था। ग्रामीणों ने गुणवत्ता युक्त सड़क और पुलिया निर्माण की मांग शुरू से ही की थी, लेकिन अभिकर्ता ने ग्रामीणों की इस मांग को अनसुना कर दिया। नीरा यादव ने कहा, टमाटर ऑक्सीजन नहीं देता, खाना छोड़ दीजिए। इन दिनों टमाटर की बढ़ी हुई कीमत आम से खास तक के बीच चर्चा का विषय है। इस बीच कोडरमा से भाजपा विधायक डॉक्टर नीरा यादव ने एक ऐसा बयान दिया है जो चर्चा में आ गया। बता दें, Ranchi में एक मीटिंग में शामिल होने के दौरान पत्रकारों से बातचीत में कोडरमा विधायक ने कहा है कि टमाटर खाने से शरीर को ऑक्सीजन नहीं मिलता। ऐसी महंगाई में लोग टमाटर खाना छोड़ दे और जब टमाटर सस्ता हो जाए तभी खाएं। कोडरमा विधायक ने कहा है कि टमाटर लाल हो गया है तो कुछ लोग खासकर विपक्षी लाल पीले क्यों हो रहे हैं। Jharkhand पुलिस मुख्यालय में हुई ओएसीसी की बैठक। Jharkhand पुलिस के डीजीपी अजय कुमार सिंह के नेतृत्व में बुधवार को पुलिस मुख्यालय में onshore security coordination committee OSCC की बैठक हुई। इस बैठक में ओएनजीसी, गेल और आईओसीएल के वरीय अधिकारियों के साथ साथ Jharkhand पुलिस के आला अफसर और कई जिलों के पुलिस अधीक्षक मौजूद रहे।
बैठक में Jharkhand के जिन जिलों में कंपनियों के काम हो रहे हैं, वहां की सुरक्षा को और बेहतर बनाने पर मंथन किया गया। बता दें, साल में दो बार होने वाली यह बैठक कोविड संक्रमण की वजह से पिछले दो सालों से नहीं हुई थी। ऐसे में यह बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण रही। बैठक के दौरान ओएनजीसी, आईओसीएल और गेल के Jharkhand स्थित प्रतिष्ठानों में समस्या, समाधान और आपसी समन्वय को लेकर विस्तार से चर्चा की गई। शराब ठेकों पर चल रही मनमानी, एमआरपी से अधिक वसूल रहा दाम। Jharkhand में शराब की बिक्री से अवैध कमाई जोरों पर है। यहाँ खुलेआम एमआरपी से ज़्यादा कीमत पर शराब बिक रही है। शराब पीने वालों की जेब कट रही है और विभागीय अधिकारी धरातल पर जांच के बजाय कागजी बयान दे रहे हैं और दिखावे की कार्रवाई भी कर रहे हैं। बता दें, राज्य में शराब दुकानों का भौतिक सत्यापन कराया गया तो यह मामला सामने आया है। एक आंकड़े के अनुसार पूरे राज्य में हर दिन औसतन 10 करोड़ की शराब बिकती है। एमआरपी से करीब पाँच प्रतिशत अधिक कीमत पर शराब की बिक्री का हिसाब निकाले तो पूरे राज्य में शराब की बिक्री से हर दिन करीब 50 लाख रुपए की अवैध कमाई हो रही है। भक्तों को भा रहा बासुकीनाथ का टेंट सिटी। सावन माह में प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बासुकीनाथ में जलार्पण के लिए पहुंचने वाले श्रद्धालुओं के लिए काफ़ी सुविधाजनक साबित हो रहे हैं टेंट सिटी। बता दें, श्रद्धालुओं के विश्राम के लिए इस टेंट सिटी का निर्माण Jharkhand सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा कराया गया है, जिसमें एक साथ एक हजार श्रद्धालु रह सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि पूरी सुविधा बिल्कुल निःशुल्क है। यहाँ ठहरने वालों के लिए सामुदायिक शौचालय और स्नानघर के साथ साथ सभी मनोरंजन की भी व्यवस्था की गई है। इसके साथ ही दो माह के लिए मेडिकल कैंप भी लगाया गया है। सावन माह में प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बासुकीनाथ में हजारों श्रद्धालु प्रतिदिन पूजा अर्चना और जलार्पण के लिए पहुंच रहे हैं। बेतहाशा महंगाई के खिलाफ Ranchi की सड़क पर उतरेंगे राजद नेता और कार्यकर्ता। राजद ने बेतहाशा महंगाई के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। इसके तहत कल राजद के नेता और कार्यकर्ता Ranchi की सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करेंगे। यह जानकारी राजद की प्रदेश उपाध्यक्ष अनिता यादव और युवा राजद के प्रदेश अध्यक्ष रंजन कुमार ने दी है। बता दें, कमर तोड़ महंगाई और सब्जियों के दाम में बेतहाशा वृद्धि के खिलाफ गुरुवार को राष्ट्रीय जनता दल के नेता और कार्यकर्ता Ranchi में सड़क पर उतरेंगे। जानकारी के अनुसार युवा राष्ट्रीय जनता दल और राष्ट्रीय जनता दल के नेता और कार्यकर्ता दोपहर बाद अल्बर्ट एक्का चौक पर महंगाई के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन करेंगे। जमीन घोटाला मामले में विष्णु अग्रवाल को ईडी का समन। जमीन घोटाला मामले में कारोबारी विष्णु अग्रवाल को ईडी ने फिर से समन किया है। इस बार अग्रवाल को 17 जुलाई की सुबह 11 बजे ईडी के Ranchi जोनल कार्यालय में हाजिर होने को कहा गया। इससे पहले ईडी तीन बार विष्णु अग्रवाल से पूछताछ कर चुकी है। बता दें, पहली बार 4 नवंबर 2022 को ईडी ने Ranchi जमीन घोटाले में विष्णु अग्रवाल के आवास व मॉल स्थित दफ्तर में छापेमारी की थी। उसके बाद से ही विष्णु अग्रवाल ईडी के रडार पर है। Ranchi के चर्चित चेशायर होम रोड में जमीन डील मामले में ईडी ने विष्णु अग्रवाल को अभी तक संदेह के आधार पर मनी लॉन्ड्रिंग में लिप्त पाया है।
मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने हरीश यादव को किया गिरफ्तार। Jharkhand सरकार के ग्रामीण कार्य विभाग के निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम के करीबी धीरे धीरे सलाखों के पीछे पहुंच रहे हैं। बता दें, वीरेंद्र राम अकूत काली कमाई की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने हरीश यादव को गिरफ्तार किया है। हरीश यादव सीए मुकेश मित्तल का करीबी है। जेल में बंद निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम की अवैध कमाई की मनी लॉन्ड्रिंग केस में ईडी ने हरीश यादव को गिरफ्तार कर लिया है। दिल्ली निवासी हरीश यादव मनी लॉन्ड्रिंग करने के आरोपी सीए मुकेश मित्तल का करीबी हैं। ईडी ने अपनी तफ्तीश में पाया है कि वीरेंद्र राम की एक सौ इक्कीस पॉइंट आठ तीन करोड़ रुपए को अलग अलग खाते में डालकर उसकी निकासी या ट्रांसफर में हरीश यादव की ही अहम भूमिका रही है। Ranchi पहुंचे सीबीआई के नवनियुक्त निदेशक प्रवीण सूद। सीबीआई के नवनियुक्त निदेशक प्रवीण सूद बुधवार की सुबह Ranchi पहुंचे। उन्होंने Ranchi में अपनी तीनों शाखाओं के कामकाज को नज़दीकी से देखा। Ranchi की आर्थिक अपराध विंग व भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के अलावा धनबाद शाखा के प्रमुखों ने पावर पॉइंट के माध्यम से अपने कामकाज से नए निदेशक को अवगत कराया। उन्होंने राज्य के ज्वलंत मुद्दों की भी जानकारी ली और सीबीआई की शाखाओं में चल रहे महत्वपूर्ण कांडों का भी संक्षिप्त ब्यौरा लिया। सीबीआई के नवनियुक्त निदेशक के Ranchi दौरे को सामान्य दौरा बताया जा रहा है। सीबीआई के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार नए निदेशक बनने के बाद प्रवीण सूद बारी बारी से सभी राज्यों का दौरा कर रहे हैं। पूर्व में उन्होंने लखनऊ का दौरा भी किया था और बुधवार को Ranchi का दौरा किया है। Jharkhand के दो कुख्यात उग्रवादियों की तलाश तेज, तस्वीर जारी। Jharkhand में टेरर फंडिंग मामले की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी के दो कुख्यात उग्रवादी की तलाश तेज कर दी है। इन उग्रवादियों में टीएसपीसी सुप्रीमो ब्रजेश गांझू उर्फ सरदार जी उर्फ गोपाल सिंह भोक्ता व रीजनल कमांडर आक्रामक जी उर्फ नेताजी उर्फ रविंद्र गांझू उर्फ राम विनायक सिंह भोक्ता उर्फ विनायक सिंह शामिल हैं। ब्रजेश गांझू चतरा जिले के लावालंग थाना क्षेत्र के लाटू सहवान का रहने वाला है, जिस पर एनआईए ने पाँच लाख का इनाम रखा है। वहीं आक्रामक चतरा के लावालंग बगरा रोड का निवासी है, उस पर एनआईए ने तीन लाख रुपए का इनाम रखा है। बोलेरो से तस्करी के लिए जा रही अवैध शराब। Jharkhand के हजारीबाग प्रखंड क्षेत्र में जारी अवैध शराब पर अंकुश लगाने को पुलिस क्रियाशील है। बुधवार को पुलिस अधीक्षक मनोज रतन चौथे द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक बोलेरो वाहन को अवैध रूप से अंग्रेजी शराब जब्त की है। इस संबंध में थाना प्रभारी शंभू नंद ईश्वर ने बताया है कि चतरा मोड़ के आगे डाक बाबा के पास एक बोलेरो गाड़ी को चेकिंग हेतु रोकवाने का इशारा किया गया, परंतु पुलिस को देखकर चालक तेजी से गाड़ी को भगाने लगा। इसके बाद पुलिस ने उसे सियर कोनी समीप खदेड़ कर पकड़ा। जांच में वाहन से शराब की खेप के साथ मौके से मोहम्मद मेहताब पिता हलीम चतरा जिला के गिरौद शिला निवासी को पकड़ा गया है।
हजारीबाग में प्रेमी संग चार साल की मासूम को लेकर पत्नी फरार। Jharkhand के हजारीबाग जिले के दारू थाना क्षेत्र में महेसरा निवासी एक शादीशुदा महिला अपने चार वर्षीय बेटी को लेकर प्रेमी के साथ फरार हो गई। इस संबंध में महेसरा निवासी दीपू राम पिता प्रसादी राम ने दारू थाना में आवेदन देकर अपनी पत्नी और बच्चे को ढूंढने की गुहार थाना प्रभारी से लगाई है। आवेदन में शिबू ने बताया है कि उसकी पत्नी सपना देवी उम्र तीस वर्ष, उसके चार वर्षीय पुत्री रवीना कुमारी को साथ लेकर अपने प्रेमी जोहनिया निवासी विशाल पासवान के साथ फरार हो गई है। इधर पति को इस बात का भी शक है कि उसकी पत्नी उनकी नन्ही बच्ची को कहीं बेच देगी, उसके बाद प्रेमी के साथ आराम से रहेगी। पश्चिम बंगाल से Jharkhand खपाया जा रहा था प्रतिबंधित मांस, तीन गिरफ्तार। Jharkhand के जामताड़ा जिले में बुधवार को बिंदा पाथर थाना क्षेत्र के बड़दही गांव के समीप ग्रामीणों ने बाइक से प्रतिबंधित मांस लेकर जा रहे तीन लोगों को पकड़कर पुलिस के हवाले किया है। तीनों की पहचान पश्चिम बंगाल वर्धमान जिले के पानुड़िया हाकिमपाड़ा निवासी फिरदौस अंसारी, कुर्बान अंसारी व मुजीब अंसारी के रूप में हुई है। पुलिस के पूछताछ में आरोपियों ने बताया है कि ये लोग प्रतिबंधित मांस बंगाल के गोरांडी से लाकर जामताड़ा जिले के विभिन्न क्षेत्रों में लाकर काफ़ी समय से बेच रहे थे। नीति आयोग से बोले Cm Hemant, कोयले पर बढ़ाई जाए रॉयल्टी। संघीय ढांचे की मजबूती के लिए जरूरी है केंद्र और राज्यों का सर्वांगीण विकास हो। केंद्र और राज्य सरकारें एक दूसरे को सहयोग करें तभी विकास के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं उसे हासिल कर सकते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को नीति आयोग की टीम के साथ बैठक के दरमियान ये बातें कही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस बैठक में पुराने और लंबित विषयों पर चर्चा हुई है और उसका समाधान में निकला। इसके साथ ही कई नए मुद्दे को भी रखा गया, जिस पर नीति आयोग की ओर से सकारात्मक पहल करने का आश्वासन मिला है। बता दें, मुख्यमंत्री ने फूड सिक्योरिटी को लेकर कहा है कि केंद्र द्वारा लाभुकों का जितना कोटा तय है उससे कहीं ज़्यादा लाभुकों को राशन की जरूरत है, इसलिए राज्य सरकार ने अपने स्तर पर राशन कार्ड जारी किए हैं, लेकिन राज्य सरकार के राशन कार्ड धारियों के लिए अनाज सरकार को बाजार से खरीदना पड़ता है। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा अनाज उपलब्ध नहीं कराया जाता। ऐसे में नीति आयोग केंद्र सरकार के पास Jharkhand की इस मांग को रखे कि राशन कार्ड धारियों के लिए भी राज्य सरकार को एफसीआई से अनाज उपलब्ध कराया जाए। जिंदल के कारपोरेट हेड मिले मुख्यमंत्री से। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बुधवार को जिंदल स्टील एंड पावर के corporate affairs head Jharkhand Suyash Shukla ने औपचारिक मुलाकात की है। उन्होंने इस अवसर पर मुख्यमंत्री को राष्ट्रीय ध्वज सौंपा और बताया कि जिंदल कंपनी द्वारा 15 अगस्त 2023 से flag foundation of India campaign चलाया जाना है, इसी को लेकर तैयारियां चल रही है। मुख्यमंत्री ने इस कैंपेन के लिए जिंदल कंपनी को बधाई और शुभकामनाएं दी है।
आंगनवाड़ी सेविकाओं का राजभवन के सामने प्रदर्शन। Jharkhand आंगनवाड़ी वर्कर्स यूनियन के तत्वावधान में आंगनवाड़ी सेविकाओं ने अपनी मांगों को लेकर बुधवार को राजभवन के समक्ष एक दिवसीय प्रदर्शन किया। Jharkhand प्रदेश कार्यकारिणी के अध्यक्ष बाल मुकुंद सिन्हा ने कहा है कि अगर सरकार हमारी मांगें पूरी नहीं करेगी तो वो दिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करेंगे। बता दें, बाल मुकुंद सिन्हा ने बताया है कि 11 से 12 सितंबर को जंतर मंतर पर राज्य भर की आंगनबाड़ी सेविकाएं प्रदर्शन करेंगी। रक्षाबंधन पर Jharkhand सरकार पचास हजार बेटियों को देगी 20 करोड़ रुपए। Jharkhand सरकार पूर्वी सिंहभूम जिले की करीब बीस हजार सात सौ इकहत्तर बेटियां समेत कोल्हान की पचास हजार बेटियों को रक्षाबंधन का तोहफा देगी। इस बार रक्षाबंधन 30 अगस्त को है। सरकार इससे पहले ही 14 अगस्त को ही इनके खाते में डीबीटी के माध्यम से 20 करोड़ रुपए से भी अधिक की राशि डाल देगी। बता दें, पूर्वी सिंहभूम की बेटियों की राशि लगभग 9.86 करोड़ रुपए होगी। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत कक्षा आठवीं से बारहवीं तक की छात्राओं को छह किस्त में यह राशि दी जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.